तो फ्रेंड फिर से एक बार आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही बेहतरीन दवा के बारे में, जो कि सिर्फ सात से दस दिनों के अंदर हमारे शरीर के किसी भी हिस्से में पाए जाने वाले पथरी को गला के हमारे शरीर से बाहर कर देगा, चाहे उस पथरी का साइज कितना हो भी बड़ा क्यों ना हो। तो फ्रेंड हमारे शरीर में मिनिमम पथरी का साइज होता है दो एम एम। अगर दो एम एम से छोटा पथरी रहेगा तो इंसान को थोड़ा भी दर्द नहीं होगा और ना ही वो अल्ट्रासाउंड कराएगा और ना ही उसको पता चल पाएगा कि उसको पथरी है या स्टोन है। और बड़े से बड़े पथरी की बात करें तो अठारह एम एम तक के पथरी के दर्द को इंसान सहन कर पाएगा। अगर वो पथरी बीस से बाईस एम एम हो तो वो पथरी का दर्द इंसान से बर्दाश्त के बाहर हो जाएगा। तो फ्रेंड एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी, आज के भी डेट अपने भारत में लगभग चौदह परसेंट लोग पथरी के मरीज हैं और एक सौ इकतालीस करोड़ का चौदह परसेंट होता है अठारह करोड़।
इस अनुमान से बहुत ज़्यादा मरीज हैं अपने देश में पथरी यानी कि स्टोन के।
तो हम जिस दवा के बारे में बात कर रहे हैं, अगर आप सभी उस दवा का सेवन छः से दस दिनों तक कर लेते हैं लगातार, तो आपका पथरी ऑटोमेटिक गल के पेशाब मार्ग के रास्ते बाहर आ जाएगा और फिर इसके बाद आपको न तो लेजर सर्जरी कराना पड़ेगा और न ही ऑपरेशन सर्जरी। तो फ्रेंड ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है आप सभी के लिए। तो अब बात कर लेते हैं हमारे शरीर के पाए जाने वाले किन किन हिस्सों के किडनी स्टोन को ये दवा गला के बाहर कर सकता है। तो फ्रेंड अगर हमारे शरीर के किडनी में स्टोन हो, चाहे वो स्टोन दो एम एम से लेके बीस एम एम के बीच में हो, तो इस दवा के लगातार सेवन से वो स्टोन ऑटोमेटिक पेशाब मार्ग के थ्रू बाहर आ जाएगा। और फ्रेंड दूसरा है gall bladder stone. Friend gall bladder हमारे लीवर के थोड़े से नीचे और स्टमक के थोड़े ऊपर पाया जाता है। तो फ्रेंड अगर हमारे गल ब्लैडर में स्टोन यानी कि पथरी है तो इस दवा के सात से दस दिन के सेवन के बाद बहुत ही आसानी के साथ वो पथरी हमारे शरीर से बाहर चला जाएगा।
तो फ्रेंड हमारा नेक्स्ट है यूरिनरी ट्रैक्ट स्टोन। बहुत बार ऐसे होता है कि हमारे गल ब्लैडर से और किडनी से स्टोन गल के जाता है और हमारे यूरिनरी ट्रैक्ट के रास्ते में फंस जाता है। ये जो रेड कलर का नली नुमा संरचना दिख रहा है इसी को यूरिनरी ट्रैक्ट बोलते हैं। और अगर इसमें स्टोन फंस जाए तो बहुत ज़्यादा दर्द होता है। जब भी हम टॉयलेट करते हैं यानी कि यूरिन डिस्चार्ज करते हैं तो लगता है कि हमारा नस फट जाएगा। तो हमारा ये दवा इस प्रकार के भी स्टोन को गला के बहुत ही आसानी के साथ शरीर से बाहर कर देगा। तो हमारे नेक्स्ट पॉइंट का नाम है ब्लैडर स्टोन। बहुत बार ऐसे होता है कि हमारे यूरिनरी ट्रैक्ट से स्टोन गुजरने के बाद हमारे ब्लैडर में जाके वो स्टोन फंस जाता है और इस समय भी हमारे शरीर में असहनीय दर्द होता है। तो इस प्रकार के भी स्टोन को हमारा दवा गला के बहुत ही आसानी के साथ शरीर से बाहर कर देगा। हमारे नेक्स्ट पॉइंट का नाम है प्रोस्टेट स्टोन। तो बहुत बार ऐसा होता है कि ब्लेडर से स्टोन गुजरने के बाद हमारे प्रोस्टेट में जाके फंस जाता है, यानी कि स्टोन जाके हमारे अंडकोश में फंस जाता है। हम लोग प्रोस्टेट को अंडकोश भी बोलते हैं और ये भी असहनीय दर्द देता है। तो इस प्रकार के भी स्टोन से हमारा यह दवा बहुत जल्द राहत देगा और स्टोन को हमारे शरीर से बाहर निकाल देगा। तो नेक्स्ट यानी कि हमारा लास्ट जो है वो है सलाइवरी ग्लैंड स्टोन, जो कि हमारे कान के पास पाया जाता है। सलाइवरी ग्लैंड, उसमें भी कभी-कभी स्टोन हो जाता है और ऐसे स्टोन को भी हमारा दवा बहुत ही आसानी के साथ गला के बाहर कर देगा। और हमारे कान के पास बहुत बार कैंसर होता है जिसे हम लोग पार्टियोड ट्यूमर बोलते हैं।
तो फ्रेंड, हमारे शरीर में कुल छः जगह पे पथरी पाए जाते हैं और अगर आप सभी मेरे बताए गए दवा का लगातार सेवन करते हैं तो ये कहीं पे भी पाए जाने वाले पथरी को आराम से बाहर निकाल देगा। तो हमारे इस दवा का नाम है क्लियर स्टोन ड्रॉप। यह एक आयुर्वेदिक दवा है और इसको S B L world class homeopathic company बनाती है। ये इजीली किसी भी होम्योपैथिक medical स्टोर पे मिल जाएगा। तो हमारे क्लियर स्टोन ड्रॉप का कॉम्पोजिशन कुछ इस प्रकार है, आप सभी यहाँ पे देख सकते हैं। मैं पढ़ूंगा तो बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा। चलिए अब बात कर लेते हैं कि क्लियर स्टोन ड्रॉप का सेवन कैसे करना है। तो फ्रेंड, आधे कप पानी को ले लेना है और उसमें क्लियर स्टोन का 20 ड्रॉप यानी कि 20 बूंद गिराना है और उसको अच्छे से मिक्स करके पी लेना है। और ऐसे आपको दिन में 3 बार करना है, सुबह, दोपहर और रात को। ठीक है फ्रेंड, तो अब बात कर लेते हैं स्टोन यानी कि पथरी के प्रमुख लक्षण कौन-कौन से हैं जो कि इजीली किसी के भी अंदर देख के पहचाना जा सके। तो अगर किसी भी इंसान के गल ब्लैडर में या किडनी में अगर स्टोन यानी कि पथरी है तो उसके पेट में पीछे तरफ भी दर्द हो सकता है और उसके पेट में आगे के तरफ भी बहुत ज़ोरों से दर्द हो सकता है।
और पथरी का दर्द कभी भी पेट के बिल्कुल बीचों बीच नहीं होगा, या तो नाभि के लेफ्ट साइड होगा या तो नाभि के राइट साइड होगा, क्योंकि यही लोकेशन है किडनी का और किडनी में पथरी होगा तो दर्द वहीं पे भी होगा।
और आप जब कभी भी पेशाब करें यानी कि यूरिन डिस्चार्ज करें तो आपको बहुत ज़ोरों से दर्द हो और ये सभी लक्षण आपको दिखे तो आप समझ जाइए कि आपको स्टोन यानी कि पथरी हो चुका है।